Hello gamers, welcome back to gaming tactics YouTube channel. तो भाइयों कैसे हो आप सब? गाइस ये है हमारा विलेजर ट्रेडर आयरन फार्म। तो हमने पिछले एपिसोड में ये बनाया था, अगर आपने नहीं देखा तो जल्दी से जाके देख लेना, बहुत अच्छा वीडियो है और इसका ट्यूटोरियल भी मैं अपने चैनल पे लाऊंगा। तो गाइस आज हम बनाने वाले हैं एन्चेंटिंग हाउस और उसके बाद हम लोग आके विलेजर्स से ट्रेड करके अपने लेवल्स बढ़ाएंगे और जाके अपना जो भी सामान है उनको एन्चेंट करेंगे। लेकिन यार एक और बात मेरे को बोलनी थी कि मेरे साथ जो चार दोस्त इस सर्वर में खेल रहे थे वो कुछ रीजंस के वजह से बिज़ी हो गए और पोकेफैन जो है वो पोकेमॉन में बिज़ी हो गया। तो मैं सोच रहा हूँ यार ये सीरीज़ में जल्दी ख़त्म कर दूँ कुछ गोल्स, इंपॉर्टेंट गोल्स कंप्लीट करके। तो गाइस यही कुछ मेरे को आपको बताना था। तो चलिए यार आज का वीडियो शुरू कर लेते हैं हम लोग। लेकिन यार उससे पहले प्लीज़ आप जल्दी से जाके चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर देना और लाइक एंड कमेंट करना तो बिल्कुल भी मत भूलना। और यार वीडियो क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं यार, छोड़ो जो भी है छोड़ दो यार, अभी प्रमोशंस छोड़ते हैं हम लोग। तो गाइस यहाँ पे इस चेस्ट में मेरे पास मौत के बहुत करीब दो पिकैक्स और शवल है यार। तो मैं नहीं चाहता कि ये टूट जाए यार, क्योंकि ये हमारा पहला डायमंड पिकैक्स और पहला डायमंड शवल है। तो हम लोग आज इसको एन्चेंट करेंगे, आज नहीं तो नेक्स्ट एपिसोड में करेंगे। लेकिन इसके लिए हम लोग एक enchantment house बनाएंगे, तो प्लीज़ आप बने रहिए हमारे साथ। तो चलिए चलते हैं और हम लोग जो भी सामान चाहिए वो इकट्ठा कर लेते हैं। और भाइयों मैं सोच रहा हूँ कि हम लोग इस बिल्ड के लिए अमेथिस्ट यूज़ करें रूफ के लिए, क्योंकि एन्चेंटिंग में अमेथिस्ट का जो म्यूज़िक होगा वो अलग ही वाइब देगा। तो इसीलिए मैं सोच रहा हूँ कि अमेथिस्ट यूज़ करेंगे हम लोग। तो अमेथिस्ट हमें मिलेगा उसी लश केव में जहाँ पे हम लोग पहले एपिसोड टू में शायद गए थे। तो अभी के लिए मैं ये इसको यहाँ पे रख देता हूँ। हम लोगों को उस लश केव में एक अमेथिस्ट का जियोड मिला था, तो मैं सोच रहा हूँ कि वहीं पे जाके अभी नया अमेथिस्ट जियोड ढूंढने से अच्छा है वहीं पे जाके माइन कर लें। तो चलिए यार मैं जल्दी से वहाँ पे जाता हूँ, जो भी सामान चाहिए वो मैं ले लिया। तो अभी बाकी का सामान रख के हम लोग चलते हैं यहाँ से। और गाइस आपको कोई मॉड्स या एड ऑन्स पे वीडियोस चाहिए तो प्लीज़ यार कमेंट करना, कमेंट करके मेरे को बोल दो, मैं ले आऊँगा। और गाइस हम लोग फाइनली पहुँच गए अपने स्प्रूस ट्री के बायोम में। और यहाँ पे यहाँ पे जो अकेशिया सॉरी अजेलिया ट्री है, यहीं पे हम लोगों ने नीचे डिग किया था। तो अभी भी यहाँ से डिग करके हम लोग जाएंगे नीचे। बाद में ख़रीब में अगर मिल जाता तो मज़ा आता यार, लेकिन ख़रीब में नहीं है। तो चलिए जल्दी से जाके कलेक्ट कर लेते हैं हम लोग सब कुछ।
और फाइनली हम लोग नीचे पहुंच गए। और यहाँ पे मैं पिछली बार पानी लगाया था तो अच्छा है, ये पानी यहीं पे मौजूद रखा था मैंने। तो चलिए यार नीचे चलते हैं और ढूंढते हैं। और यार यहाँ पे मेरा क्राफ्टिंग टेबल और फर्नेस पड़ा है, पता नहीं कितने सदियों से यहाँ पे पड़े हैं ये। तो खैर अभी बेड भी लगा के मैंने रिस्पॉन पॉइंट सेट कर लिया, क्योंकि मैं बहुत बुरा हूँ यार पीवीपी में, अगर कोई मॉब्स आके मार दें तो आयरन आर्मर भी बहुत कम है मेरे पास, तो क्या ही कर सकते हैं। तो चलिए यार जल्दी से मैं इसी साइड देखा था जियोड, तो मैं कलेक्ट कर लेता हूँ जल्दी से। और ये मिल गया अपना जियोड, इसमें जाते हैं और देखते हैं। और बडिंग अमेथिस्ट को भी ओपन कर देंगे यार, जिससे अमेथिस्ट जो है वो ग्रो होने लगेगा, अमेथिस्ट शॉर्ट्स, और हमें मिलता रहेगा, लाइक फार्म बन जाएगा ये एक तरीके का। तो मैं इसीलिए कैल्साइट भी निकाल लेता हूँ। और आज तक मैंने कैल्साइट यूज़ नहीं किया, तो होपफुली कैल्साइट यूज़ करने की कोशिश करूँगा मैं आगे से, क्योंकि यार ब्लॉक देखो बहुत ही अच्छा दिखता है वो। तो जल्दी से अमेथिस्ट वगैरह कलेक्ट कर लेते हैं हम लोग यहाँ से। और यार ये इस पे जो म्यूज़िक आती है ना वो मज़ेदार लगती है भाई, लाइक एन्चेंटिंग टावर में तो बिल्कुल सूटेबल ब्लॉक होगा। मैं देखता हूँ अगर ब्लॉक्स ज़्यादा मिल गए अमेथिस्ट के अगर, तो हम लोग इसका फ्लोर भी अमेथिस्ट से ही बनाएंगे, तो और भी मज़ा आ जाएगा। और गाइस फाइनली मैंने पूरा कलेक्ट कर लिया अमेथिस्ट के ब्लॉक्स, कैल्साइट के ब्लॉक्स, और इनको ओपन कर दिया। और बेसाल्ट ब्लॉक्स अभी नहीं ले रहा हूँ मैं, क्योंकि यार अभी मेरे को नहीं लगता उतनी ज़रूरत होगी हमको, और कैल्साइट ज़रूरी हो सकता है। तो कैल्साइट वाइट कलर में है तो अच्छा लग रहा है मेरे को ब्लॉक। और गाइस मैं यहाँ पे एक डायमंड देखा था यार इससे पहले जब आया था, तो कोशिश करते हैं और डायमंड भी कलेक्ट कर लें, लेकिन यार नीचे मॉब्स बहुत सारे हैं, हज़ारों की तादाद में मॉब्स है। ये देखो ज़ॉम्बी अभी से आ गया। तो यहाँ पे पानी लगा के नीचे चलते हैं हम लोग। यार कुछ डिस्टर्बेंस आ रहा था प्लीज़ यार संभाल लेना, बहुत रात के तीन बजे कर रहा हूँ मैं, लेकिन फिर भी डिस्टर्बेंस बहुत आ रहा है। पता नहीं यार लोगों को रात के तीन बजे क्या काम होता है। तो जल्दी से यहाँ पे मॉब्स को भी मार देता हूँ मैं। कितने मॉब्स आ रहे हैं भाई। और गाइस वहाँ पे आप देख सकते हो नीचे डायमंड है, तो जल्दी से जाके वो डायमंड कलेक्ट कर लेके हम लोग अपने घर चलते हैं। और मेरे को ऑब्सीडियन भी चाहिए होगा, तो मैं देख के ऑब्सीडियन भी कलेक्ट कर लेता हूँ। हमारे स्पॉन के पास जो विलेज था वहाँ पे एक रुइन नेदर पोर्टल था, तो मैं देखता हूँ वहीं पे जाके ले लेता हूँ। तो गाइस चलिए अभी हम लोग यहाँ से चलते हैं। अभी कुछ अभी फ़िलहाल उतना ज़रूरी सामान कुछ भी नहीं है अपने पास, नहीं चाहिए अभी।
और वैसे मैं आ गया फाइनली यहाँ पे रुइन नेदर पोर्टल के पास ऑब्सीडियन कलेक्ट करने। तो हमको तो चार चाहिए और चार से ज़्यादा मिल जाए तो अच्छा है, क्योंकि हमको नेदर में भी जाना पड़ेगा फ्यूचर में। तो देखते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में या उसके बाद के एपिसोड में नेदर में ज़रूर जाना पड़ेगा यार, क्योंकि हमको विलेजर से ट्रेड करना है और इतने एमरल्ड्स तो नहीं होंगे, तो हमको नेदर में ही जाके लाइक ब्लेज रॉड्स वगैरह लाना पड़ेगा जिससे हम लोग वीकनेस पोशंस बना सकें। तो गाइस अभी मैंने पूरा ऑब्सीडियन ले लिया, सात ऑब्सीडियन मिला तो सात ले लिया, आठ थे टोटल, वहाँ पे एक ऑब्सीडियन जल गया लावा के अंदर। तो खैर हमने उसको छोड़ दिया और अभी हम लोग घर चलते हैं। और गाइस मैं फाइनली घर आ गया और यहाँ पे देख सकते हो मैंने पूरा सामान डंप कर दिया चेस्ट्स में। और जो भी हमको घर बनाने चाहिए enchantment house, वो सामान सारा मैं अपने बाहर चेस्ट में रख दिया। और यहाँ पे थोड़े बॉटल्स बना लेते हैं। और क्योंकि यार मैं मैं सोच रहा हूँ कि पहली बार मड से काम करें हम लोग, पैक्ड मड से, मड ब्रिक्स से, तो इसीलिए मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ पे इनको मड बना लें, क्योंकि हमारे पास नहीं है मैंग्रोव स्वैम्प, तो हमको हाथों से बनाना पड़ेगा। और यार ये दर्द भरी प्रक्रिया थी, आप सोच भी नहीं सकते। <laughs> मेरे को लाइक लिटरली मैं तीन स्टैक बनाने वाला था और दो स्टैक बना के थक गया, तो मैं दो स्टैक पहले बना लिया, बाद में बाकी का एक स्टैक बनाया। तभी इनके ऊपर पानी मारते जाते हैं और ये मड बनते जाएगा। तो पहले मैं थोड़े बॉटल्स ले लेता हूँ अपने हॉट बार में। यार बहुत दिमाग ख़राब है यार, ये एक ही स्टैक में रहना था यार, वाटर बॉटल्स मज़ा आ जाता। और अभी स्टार्ट करते हैं पानी का छिड़काव हम लोग इसके ऊपर। और माइनक्राफ्ट का लॉजिक भी दे, देखो भाई लोग, एक बक, एक बकेट तीन बॉटल से भर जाता है, लेकिन यार एक बकेट से हम लोग पूरा तीन स्टैक मड को हमने डर्ट को पैक्ड मड बनाया, तो क्या ही बात है, लॉजिक लॉजिक। और गाइस हम लोग वीट भी लेंगे यहाँ से, क्योंकि पैक्ड मड बनाना है हमको, तो वीट से बनाना पड़ेगा उसको। तो यहाँ से दो स्टैक मैंने बनाया था, तो दो स्टैक वीट ले लूँगा मैं। और इसको दोनों को क्राफ्टिंग टेबल में बाजू में रखने पे पैक्ड मड बन जाएगा। तो जल्दी से हम लोग पूरा बना लेते हैं। और इसको चेस्ट में भी रख देते हैं हम लोग। और अभी हम लोग देखते हैं और कुछ सामान चाहिए तो वो कलेक्ट करूँगा मैं, और उसके बाद घर बनाना स्टार्ट कर दूँगा।
तो गाइस यहाँ पे मैं सोच रहा हूँ ये, ये अपने जो स्टार्टर हाउस है उसके बगल में ही बनाऊँ, लेकिन यार जगह बस नहीं हो रही थी, तो हम लोग इसको फिल करेंगे और टेराफॉर्म कर देंगे। और ऐसा टेराफॉर्म करेंगे कि लाइक लगे कि नेचुरली जनरेट हुआ, क्योंकि माइनक्राफ्ट का जो नेचुरल स्पॉनिंग सिस्टम ही होता है ना यार, वही बहुत अच्छा होता है। तो मैं जल्दी से वो भी कर लेता हूँ। और वैसे आप देख सकते हो कितना बेहतरीन बन गया है और ऐसा कोई कह नहीं सकता कि ये नेचुरल नहीं है। तो नेचुरल ही बनाया करो यार, आप भी जब भी बनाते हो तो अच्छा लगता है। और अभी मैं आपको एक बेसिक लेआउट दिखाता हूँ। यहाँ पे हम लोग बैरल्स लगाएंगे क्योंकि यार ये स्ट्रिप्ड स्प्रूस वुड के साथ ना बहुत अच्छा लगेगा, लाइक कुछ पैटर्न डिज़ाइन के जैसा लगेगा। तो बैरल्स लगा देते हैं यहाँ पे, और ये हमारे स्टोरेज के काम भी आ जाएंगे। एक तीर पे दो निशान हो जाएगा या एक निशान दो तीर, पता नहीं यार जो भी है। तो जल्दी से मैं बैरल्स लगा देता हूँ यहाँ पे। और फाइनली पूरे बैरल्स लग गए और हमको इसके ऊपर nearly four blocks spruce wood लगाना पड़ेगा, स्ट्रिप्ड स्प्रूस वुड। तो जल्दी से वो भी लगाता हूँ मैं और आपको दिखाता हूँ। दो तीन चार पाँच ऐसे पूरे साइड्स लगा लेंगे, थ्री फोर फाइव। तो वैसे आप लोग ये देख सकते हो यार कितना मस्त लग रहा है अपना लेआउट। ये ज़्यादा बड़ा नहीं बना रहा हूँ यार कि हमको ज़्यादा बड़ा नहीं चाहिए, तो इनको भी मैं स्ट्रिप कर देता हूँ। और नाइस। तो वैसे यहाँ पे हम लोग उल्टे स्टेयर्स लगाएंगे, मतलब अपसाइड डाउन स्टेयर्स, ये पूरा लगा देंगे। और यहाँ पे ऊपर पैक्ड मड स्टेयर्स लगाएंगे, मड ब्रिक स्टेयर्स सॉरी, तो यहाँ पे पूरा लगा देंगे। और यहाँ पे बीच में एक ही स्टेयर लगाना था, मैंने थोड़ा गलती कर दिया जो मैं बाद में सुधार लिया था, तो अभी लगा देते हैं ये भी। और यहाँ पे ब्लॉक्स लगा देते हैं मड ब्रिक्स, तो गाइस मस्त दिखेगा यार। तो मैं ये पूरा, ये भी पूरा लगा देता हूँ क्योंकि ज़्यादा लंबा नहीं करना है यार मेरे को वीडियो। और बीच में हम लोग ग्लास पेन्स लगा देंगे तो अच्छा लगेगा। तो गाइस आप देख सकते हो बन गया। अभी यहाँ पे हम लोग रूफ के लिए यहाँ पे स्लैब्स लगाएंगे और रूफ हम लोग ऐसा बनाएंगे कि चार साइड, फोर साइडेड रूफ होगा ये, जो मस्त लगेगा, मतलब चारों साइड सेम दिखेगा यार रूफ। और यहाँ पे हमने एक सपोर्ट के लिए स्टेयर लगाया था, अभी यहाँ पे इसके पीछे भी लगाएंगे और इसके ऊपर जाएगा एक ब्लॉक। और ये रूफ मस्त होता है यार, आप लोग चेक करना और अपने वर्ल्ड में भी बनाना, बहुत ही मस्त रूफ है। तो अभी यहाँ पे एक अपसाइड डाउन लगाएंगे इसके पीछे और एक स्टेयर, और यहाँ पे इस साइड मोड़ के ऐसा एक स्टेयर लगाएंगे अपसाइड डाउन, इसके ऊपर एक ब्लॉक जाएगा और यहाँ पे एक अपसाइड डाउन आएगा और एक सीधा स्टेयर। तो ये रूफ बहुत ही मस्त लगता है, मैं आपको दिखाता हूँ नीचे जाके, लेकिन पहले पूरा इधर साइड वाला भी कंप्लीट कर लेते हैं।
और वैसे ये देख सकते हैं कंप्लीट हुआ। मैं दूसरी साइड जाके आप लोगों को दिखाता हूँ कितना मस्त लगेगा ये। तो गाइस आप देख सकते हो क्या ही मस्त लग रहा है यार। अब हमको सेम यही रिपीट करना है तीन और बार, और आप देख सकते हो यार कितना मस्त लग रहा है अभी भी। तो मैं कुछ मस्त लग रहा है बहुत ही ज़्यादा बार बोल रहा हूँ, डोंट माइंड प्लीज़. तो अभी हम लोग बाकी का रूफ भी कंप्लीट करेंगे। यहाँ पे स्लैब, यहाँ पे अमेथिस्ट के जाएंगे ब्लॉक्स, और यहाँ पे एक डर्ट लगाऊंगा। लाइक हम लोग सीधा भी लगा सकते थे, लेकिन मैंने क्रिएटिव में ट्राई करा और ये बहुत ही मस्त लग रहा था यार रूफ। तो इसको हम लोग लगा देंगे ऐसे। तो अभी देखो यार डिज़ाइन बहुत अच्छा लग रहा है। तो ऐसे ही हम लोग पूरा कंटिन्यू करेंगे। दो इधर लगाएंगे अमेथिस्ट ब्लॉक्स, और यहाँ पे एक डर्ट, इसके ऊपर एक अमेथिस्ट ब्लॉक, और यहाँ पे दो अमेथिस्ट ब्लॉक्स। तो ये पूरा बनने के बाद ना डिज़ाइन रूफ का मस्त दिखेगा। और यहाँ पे दो डर्ट लगाने पड़ेंगे, बाद में इसको हटा देंगे हम लोग, ये टेम्पररी है। और यहाँ पे हो गया। तो गाइस हम लोगों को इसी तरह बाकी के तीनों साइड भी करने हैं, पूरा फोर साइडेड रूफ होगा। और यहाँ पे एक टावर भी बना लेंगे हम लोग यहाँ पे ब्लॉक्स रख के। और मैं अभी आपको बिल्ड कंप्लीट करके मिलता हूँ यार, क्योंकि इससे ज़्यादा क्या ही दिखाऊँ मैं। अगर चाहिए तो कमेंट करना, ट्यूटोरियल लाऊंगा। तो गाइस फाइनली अपना enchantment house कंप्लीट हो गया। तो आप देख सकते हो, अभी दिखाता हूँ मैं। मैंने पूरा पाथ आयरन फार्म और घर से भी कनेक्ट कर दिया, और आप देखो यार क्या ही मस्त लग रहा है भाई, बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है। और ये शेडर भी लगाया मैं आपको, ये शेडर भी मैं आपको लिंक में दूंगा और इसका वीडियो भी लाऊंगा। और मैं ये पाथ अपने घर के पास से भी कनेक्ट कर दिया ऐसे इस तरीके से कुछ, और मस्त लग रहा है भाई, मतलब पाथ भी अच्छा दिख रहा है। और बिल्ड्स आएंगे ना तो पाथ्स और दिखेंगे। और यहाँ पे कुछ लैंटर्न्स वगैरह लगा दिया, और पूरा मैंने क्या बोलते हैं बोन मील भी कर दिया, जिससे ओवरग्रोन लग रहा है। और अभी आपको ऊपर से मैं व्यू दूंगा कि कितना कैसा लग रहा है, आप लोग देख के बताना। चढ़ जा भाई। तो गाइस देखो यार लाइक ज़बरदस्त दिख रहा है भाई, और पाथ भी पूरा कनेक्टिंग पाथ अच्छा लग रहा है। और पाथ में हम लोग बहुत से तरीके से यूज़ कर सकते हैं, कोर्स डर्ट हो गया, लेकिन मेरे पास लफ्ज़ नहीं है यार इसको देख के। लाइक ये बिल्ड ऐसा है ना कि जो मैंने बहुत ही जल्दी बना दिया। लाइक दूसरे बिल्ड्स पे मैं बहुत टाइम लेता हूँ, लेकिन ये बिल्ड मैंने बहुत जल्द बना दिया।
और यहाँ पे मैंने पूरा बोन मिल कर दिया था जैसे कि आपको बोला, और कुछ फ्लावर्स और कुछ जैको लैंटर्न भी लगाया ज़मीन में। और अभी इंटीरियर देखो यार, फ्लोर क्या ही मस्त आवाज़ आ रही है यार चलते रहे तो, लाइक पूरा इंचेंटिंग वाइब आ रहा है। और स्पोर ब्लॉसम भी लगा दिया हम लोग। और यहाँ पे ग्राइंड स्टोन और एक चेस्ट अपने स्टोरेज के लिए, और बैरल्स तो है ही हैं। तो गाइस आपको ये कैसा लगा आप लोग कमेंट करके बताना यार। और यहाँ पे हम लोग आराम से थर्टी लेवल तक एन्चेंट कर सकते हैं, आप लोग देख सकते हो। तो प्लीज़ कमेंट करके बताना और चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाना यार, क्योंकि मेहनत लगती है भाई इन वीडियोस में। तो भाइयों मिलते हैं यार अगले वीडियो में, जब तक के लिए good bye and peace out.